Welcome you again in the next video of theory of machine. हम वाइब्रेशन को डिस्कस कर रहे हैं, इसमें वाइब्रेशन का ये हमारा फोर्थ नंबर का लेक्चर है। आज के वीडियो में हम D'Alembert_Principle को डिस्कस करने वाले हैं। D'Alembert_Principle के थ्रू हम किस तरीके से सिंगल डिग्री ऑफ फ्रीडम का जो हमारा मॉडल होता है उसका सोल्यूशन फाइंड आउट करते हैं वो देखेंगे। डेफिनेटली इसके बेसिस पे जो आपके प्रीवियस ईयर एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछे गए हैं उनको देखेंगे। एमएसडी मॉडल का मतलब यहाँ पे होता है मास, स्प्रिंग एंड डैम्पर। आपको जितने भी क्वेश्चन मैकेनिकल से रिलेटेड पूछे जाएंगे उनमें ये तीन एलिमेंट्स होते हैं। मास होता है जो बेसिकली इनर्शिया को रिप्रेजेंट करता है, स्प्रिंग होती है जो stiffness, potential energy and damper होता है जो एनर्जी लॉस को रिप्रेजेंट करता है। ऑलरेडी ये सारी चीज़ें हमने डिस्कस किया हुआ है, तो डिटेल में डिस्कस करेंगे। और डेफिनेटली आज की वीडियो जो होगी ये आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। आज जो हम क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं ये सारे क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे गए हैं और चांसेज होते हैं कि इस टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम्स में पूछे जाएं। और यहाँ पे आपको D'Alembert साहब दिख रहे होंगे, इनकी हेयर स्टाइल देख लीजिए। जो पुरानी मूवियाँ आप देखते हो, यूरोपियन जो मूवीज़ होती हैं बेसिकली वहाँ पे इस तरीके की हेयर स्टाइल, इस तरीके के ड्रेसेस होते हैं। पहले उनकी ऐसी ही कल्चर थी, ऐसे ही पहनते थे। अगर आप मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ये मेरा Telegram चैनल है, जो भी वीडियो मैं बनाता हूँ उसकी पीडीएफ, उसके लिंक आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। ये ग्रुप है जिसमें आप अपने क्वेश्चन डिस्कस कर सकते हैं। बाकी आप मुझे Instagram, Facebook और Twitter पे भी फॉलो कर सकते हैं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
Educating today for better tomorrow.
तो आज की वीडियो में जो भी चीज़ें हम सीखने वाले हैं वो एग्जाम्पल बेस्ड होंगे। थियरी आज हम डिस्कस करने वाले हैं नहीं, क्योंकि आज के थियरी में बहुत कुछ रहेगा नहीं। आज जो भी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे, जैसे कि मैंने पहले भी आपको कहा कि वो सारे आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हैं। एक सिंपल सा मैं एग्जाम्पल लेता हूं और यहाँ से एक हम इक्वेशन, एक जनरल इक्वेशन डिराइव करेंगे और उस पर बाउंड्री कंडीशंस एलिमेंट्स को चेंज कर करके डिफरेंट कंडीशंस लेंगे जो बेसिकली आपके एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। तो आपको एक ही क्वेश्चन से पता चल जाएगा कि किस तरीके से हमको इसका सोल्यूशन करना है या हमारे पर्टिकुलर इस सोल्यूशन को किस तरीके से आपके क्वेश्चन में अप्लाई करना है। तो सपोज कर लीजिए यहाँ पे हमारे पास एक डैम्पिंग सिस्टम है। डैम्पिंग सिस्टम के नीचे हमने एक स्प्रिंग भी लगा लिया। जैसे मैंने आपको कहा कि तीन एलिमेंट बेसिकली यहाँ पे होते हैं, आपका डैम्पर हो जाएगा, आपका स्प्रिंग हो जाएगा और एक ब्लॉक मास मान लेते हैं इसका एम है। और यहाँ पे हम एक फोर्स लगा लेते हैं जिसे हम कह देते हैं एफ ऑफ टी। तो ध्यान देना, यहाँ पे जो भी वाइब्रेशन होगा, इस वाइब्रेशन को हम क्या कहेंगे भाई, फोर्स वाइब्रेशन कहेंगे ना, क्योंकि ऑलरेडी हम इस पे एक फोर्स लगा रहे हैं। बाद में हम फोर्स को जीरो करके फ्री वाइब्रेशन, डैम्पिंग सिस्टम को हटा के अनडैम्प कर लेंगे, डैम्पिंग सिस्टम के साथ फोर्स वाइब्रेशन, डैम्पिंग सिस्टम के साथ फ्री वाइब्रेशन, ये सारी कंडीशंस हम वन बाय वन करके डिराइव करेंगे जैसे कि मैंने आपको कहा है। तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, अब सिंपल क्या है, इधर फोर्स लग रहा है, इधर दो फोर्स लग रहे हैं। हमको अब क्या करना है, इसका फ्री बॉडी डायग्राम बनाना है।
अब यहाँ पे जो फ्री बॉडी डायग्राम बनाएंगे हम न्यूटन सेकेंड लॉ से इसको एनालाइज नहीं करेंगे, हम D'Alembert_Principle से करेंगे। तो D'Alembert_Principle और न्यूटन सेकेंड लॉ में कोई डिफरेंस होता है? नहीं जी, कोई खास डिफरेंस है नहीं, दोनों को आप सिनोनिमस समझ सकते हो। आ, दोनों डायनेमिक इक्विलिब्रियम के बारे में बात करते हैं। D'Alembert_Principle साहब इनर्शिया फोर्स के बारे में भी बात करते हैं। D'Alembert साहब ने कहा था कि अगर किसी भी ब्लॉक पे जो टोटल रेजिस्टेंस फोर्स है और जो एक्सटर्नल फोर्स है उसका समेशन इक्वल होगा। ध्यान से सुनना आप, किसी भी ब्लॉक पे जो टोटल रेजिस्टेंस फोर्स लग रहा है और एक्सटर्नल फोर्स लग रहा है दोनों का समेशन क्या होगा, इक्वल होगा। या फिर इसको ऐसे भी कह सकते हो कि किसी भी ब्लॉक पे जो एक्सटर्नल फोर्स लग रहा है या किसी भी सिस्टम पे जो एक्सटर्नल फोर्स लग रहा है वो उसके रेजिस्टेंस फोर्स के इक्वल होगा। दोनों स्टेटमेंट का मतलब सेम ही है। अभी मैं आपको समझाता हूं दोनों स्टेटमेंट को कैसे हम यहाँ पे अप्लाई करने वाले हैं और किस तरीके से हमारी इक्विलिब्रियम कंडीशन काम करेगी। अब इसका हम फ्री बॉडी डायग्राम बना लेते हैं। Free body diagram downward direction में क्या लगेगा भाई, सिंपल एमजी लगेगा। ऊपर डायरेक्शन में इसका क्या लगेगा, रिएक्शन। ऑलरेडी आप लोगों ने ये सारी चीजें पढ़ी है, ये कोई मैं रॉकेट साइंस आपको बता नहीं रहा हूं जो आपको नहीं पता है, ठीक है। इधर ऑलरेडी आपने जो फोर्स लगाया हुआ है वही लगेगा, ये आपका फोर्स है एफ ऑफ टी। इस डायरेक्शन में क्या लग रहा होगा, इधर एक डैम्पिंग फोर्स लग रहा होगा ना, डैम्पर का फोर्स लग रहा होगा। चलिए डैम्पिंग कोएफिशिएंट सी ले लेते हैं, स्प्रिंग कोएफिशिएंट के ले लेते हैं, तो डैम्पिंग फोर्स क्या हो जाएगा सी, और डिस्प्लेसमेंट सपोज कर लीजिए यहाँ पे हमने ले लिया क्या एक्स, तो ये क्या हो जाएगा वेलोसिटी, तो ये हो जाएगा एक्स बार एक्स नॉट। ये सारी चीजें आपको पता होगी, पहले भी हमने डिस्कस किया हुआ है इसको। और यहाँ पे स्प्रिंग फोर्स लग रहा होगा, स्प्रिंग फोर्स कितना लगेगा यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट। पहले भी मैंने आपको कहा था जब डिग्री ऑफ फ्रीडम हम पढ़ रहे थे इससे पहले वाले लेक्चर में कि जनरली यहाँ पे जो पोजीशन होती है, जो डिस्प्लेसमेंट होता है वही वेरिएबल होता है, वही एक हमारे पास कोऑर्डिनेट होती है जिससे हम एक्सेलरेशन, वेलोसिटी सारा कुछ फाइंड आउट करते हैं और सोल्यूशन भी फाइंड आउट करते हैं। तो स्प्रिंग फोर्स इस डायरेक्शन में लग रहा होगा, that is K into X, very simple. क्या यहाँ पे जितने भी फोर्स आ रहे थे सब कुछ हो गए? नहीं जी, यहाँ पे एक फोर्स और बचा हुआ है। जैसे कि न्यूटन्स लॉ क्या कहता है कि जो टोटल रिजल्टेंट फोर्स होगा वो इक्वल होगा इसके मास एंड एसेलरेशन के, वैसे ही यहाँ पे जो D'Alembert_Principle है वो कहता है कि इस ब्लॉक का जो मास है बेसिकली इसका एक इनर्शिया होगा, और इनर्शिया किसके इक्वल टू होगा, इनर्शिया होगा इसके मास एंड एसेलरेशन के। इसका मास एम मान लेते हैं हम, सॉरी एम डॉट मैंने लिख दिया। इसका मास कितना है, एम है, और यहाँ पे एसेलरेशन हम एस डबल डॉट लिख लेते हैं, या फिर आप ए भी लिख सकते हो। यहाँ पे एक्स डॉट का मतलब है first derivative, x double dot का मतलब है सेकेंड डेरिवेटिव, मतलब हम यहाँ पे इसको d two x by d t square भी लिखते हैं, इसको हम इस तरीके से भी लिखते हैं d x by d t. Very simple, ये सारी चीज़ें आप लोगों को पता है, बेसिक चीज़ें हैं, कुछ मैं एडवांस नहीं बता रहा हूँ। अब यहाँ पे आपको पता चल गया, बट इस इनर्शिया का नेचर कैसा होगा, किस डायरेक्शन में लगेगा।
इनर्शिया क्या करता है, आपके मोशन को सपोर्ट करता है या फिर अपोज करता है? बिल्कुल आपके मोशन का वो अपोज करता है, मतलब जिधर मोशन हो रहा होगा उसके अपोजिट डायरेक्शन में लगेगा। ध्यान देना, तो यहाँ पे एक इस डायरेक्शन में इनर्शिया फोर्स भी लग रहा होगा जिसे हम कह देते हैं एफ आई। अब यहाँ पे D'Alembert_Principle हम अप्लाई करते हैं, या फिर जो Newton law, Newton second law है उसको भी आप अप्लाई कर सकते थे, वो भी यही चीज़ देगा और ये भी यही चीज़ देंगे, ठीक है। तो हम अप्लाई कर देते हैं, हमारा जो D'Alembert_Principle है वो भाई साहब क्या कहते हैं, भाई साहब ने कहा था कि जो टोटल रेजिस्टेंस है उसके एक्सटर्नल फोर्स के इक्वल होगा, या फिर टोटल का जो समेशन होगा वो जीरो होगा, ठीक है। टोटल जो फोर्स लग रहा है उसका समेशन क्या होगा, जीरो होगा, चाहे वो रेजिस्टेंस फोर्स हो या फिर एक्सटर्नल फोर्स हो। तो कोई सा भी हम लगा लेते हैं, अब आ, लगा देते हैं हम कोई सा भी कि दोनों का जो रेजिस्टेंस है, यहाँ पर रेजिस्टेंस कौन कौन सा है, मोशन का अपोज कौन कौन सा कर रहा है, आपका ये ये फोर्स कर रहा है डैम्पिंग फोर्स, आपका spring force and inertia force. तो हम यहाँ पे लिख लेते हैं इनर्शिया फोर्स क्या हो जाएगा, M X double dot, spring force क्या हो जाएगा, सी एक्स प्लस ये क्या हो जाएगा, K X equal to F of T. ये इक्वेशन नंबर वन है। अगर किसी को डाउट हो कि दूसरा वाला मैं बता रहा था टोटल समेशन जीरो होगा, तो डेफिनेटली ये इस डायरेक्शन में लग रहे हैं, तो अगर इनको पॉजिटिव लेते हो तो माइनस एफ ऑफ टी हो जाएगा, क्योंकि इधर लग रहा है तो ये नेगेटिव हो जाएगा। इक्वल टू जीरो रखोगे तो सेम इक्वेशन आएगा, कोई डाउट आपके मन में नहीं होना चाहिए। तो ये आपका एक जनरल इक्वेशन आ गया। अब ये जनरल इक्वेशन को आप ध्यान से देखो, यहाँ पे मैंने एक बात बताना आपको भूल गया, सिंगल डिग्री ऑफ फ्रीडम। यहाँ पे डिग्री ऑफ फ्रीडम क्या है इसकी, सिंगल ही है ना, एक ही तो चाहिए आपको, डिस्प्लेसमेंट ही चाहिए इसकी पोजीशन को बताने के लिए, इसको फिक्स करने के लिए आपको क्या चाहिए, एक डिस्प्लेसमेंट चाहिए। तो सिंगल डिग्री ऑफ फ्रीडम की बात कर रहे हैं हम यहाँ पे। और ये मॉडल कौन सा है, एम एस डी, मतलब मास स्प्रिंग एंड डैम्पर। ये दोनों चीजें यहाँ पे, तीन, तीनों चीजें यहाँ पे लगी हुई है, मास भी लगा हुआ है, डैम्पर और स्प्रिंग भी लगा हुआ है। तो ये आपका जनरल इक्वेशन आ गया। अब इस जनरल इक्वेशन को अगर हम कहना चाहें तो ये किसका सोल्यूशन है, किसका सोल्यूशन है भाई, ये सोल्यूशन है डैम्प्ड फोर्स वाइब्रेशन। किसका है भाई ये, डैम्प्ड फोर्स, फोर्स वाइब्रेशन। ध्यान देना, ये, ये डैम्प्ड फोर्स वाइब्रेशन है। अब हम कह देते हैं कि ये अनडैम्प्ड फोर्स वाइब्रेशन है। क्या है, अनडैम्प्ड। अनडैम्प्ड मतलब यहाँ पे डैम्पिंग सिस्टम को आप निकाल दोगे तो ये वाला टर्म आपका क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो जैसे ही आप अनडैम्प्ड की बात करोगे, यहाँ पे आपका जो इक्वेशन आ जाएगा M X naught plus K X is equal to F of T. तो this is equation number two. ये किसका है, ये है अनडैम्प्ड फोर्स वाइब्रेशन। ध्यान रखना, this is the undamped force vibration. तो ये हमारा इक्वेशन नंबर आ गया टू। नेक्स्ट हम क्या कर सकते हैं, ये फ्री वाइब्रेशन कर सकते हैं या फोर्स वाइब्रेशन कर सकते हैं। तो अब हम यहाँ पे जो फोर्स आप अप्लाई कर रहे हैं एक्सटर्नल फोर्स, उसको जीरो रखते हैं डैम्पिंग के साथ। तो डैम्पिंग के साथ रखेंगे तो ये क्या हो जाएगा, M double dash plus C X dash plus k x is equal to zero. अब ये क्या हो गया, फ्री वाइब्रेशन हो गया। बट कैसा फ्री वाइब्रेशन है, डैम्ड फ्री वाइब्रेशन। ये हमारा इक्वेशन नंबर हो गया थ्री, डैम्ड फ्री वाइब्रेशन, ठीक है। ये इक्वेशन नंबर आपका थ्री हो गया। फोर्थ कंडीशन क्या हो सकती है कि आप यहाँ पे जो एक्सटर्नल फोर्स है उसको भी हटा दो और यहाँ पे ये जो डैम्पिंग सिस्टम लगा है उसको भी हटा दो, क्योंकि इसके बेसिस पे बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आगे आप देखोगे। तो ये हो जाएगा आपका एम एक्स नॉट प्लस ये ये तो जीरो हो गया, तो ये काम खत्म हो गया इनका, तो k x equal to zero, ये हमारा इक्वेशन नंबर फोर है। ये कैसा भाई, ये है undamped free vibration, undamped free vibration. ध्यान देना यहाँ पे डैम्पिंग सिस्टम भी नहीं है और कोई एक्सटर्नल फोर्स भी नहीं है। तो आज हम केवल यही वाला जो क्वेश्चन है, यही वाला जो इक्वेशन है, इसी का सोल्यूशन डिस्कस करेंगे, बाकी जो चीजें हैं उनको हम बाद में डिस्कस करेंगे। अब आप कहोगे कि बाद में क्यों डिस्कस करेंगे, देखिए ये वाला जो इक्वेशन है ना, इसका सोल्यूशन इतना आसान नहीं होता है, इसलिए आपके एग्जाम में चांसेस कम ही होते हैं कि क्वेश्चन आपसे पूछा जाए। क्यों नहीं पूछा जाएगा? क्योंकि ये जो होता है ना, ये सेकेंड ऑर्डर डिफरेंशियल इक्वेशन होता है, और आप लोगों ने मैथ में पढ़ा होगा second order second order differential equation के बारे में, जहां पे बेसिकली दो सॉल्यूशन आते हैं, एक सीएफ होता है और दूसरा पीआई होता है। सीएफ मतलब होता है कंप्लीमेंट्री फंक्शन ना, और पीआई मतलब होता है आपका पर्टिकुलर इंटीग्रल। तो ये वाला जो पोर्शन होता है ना, ये वाला जो पोर्शन होता है, ये आपको सीएफ होता है, मतलब इसका सोल्यूशन सीएफ होता है, और यहाँ पे जो एक्सटर्नल फोर्स है उसका सोल्यूशन कौन देता है, पर्टिकुलर इंटीग्रेशन। आप सभी लोगों ने कई सारे फॉर्मेट्स पढ़े होंगे अपने, जब आपने इंजीनियरिंग की मैथमेटिक्स पढ़ी होगी वहां पे, तो आपने देखा होगा कि कितना बड़ा इसका सोल्यूशन हो जाता है, कांस्टेंट आते हैं, कंडीशन, बाउंड्री कंडीशन अप्लाई करके कांस्टेंट की वैल्यू निकालना, वो सारा कुछ हम करेंगे। बट आज शुरू करेंगे सबसे आसान वाले से। सबसे आसान वाला कौन सा है यहाँ पे, फोर्थ वाला। तो हम उल्टा चलेंगे, पहले फोर्थ को पढ़ेंगे, फिर थर्ड को, फिर सेकेंड को, फिर हम फर्स्ट को पढ़ेंगे, ठीक है। अब इस इक्वेशन को आप इस तरीके से भी लिख सकते हो ना, यहाँ पे आप लिख सकते हो कि x double dash plus k by m x equal to zero. अब आप कहोगे कि मैं ऐसा क्यों लिख रहा हूं। अगर मान लीजिए इसको आपने क्या किया, ये चूंकि फ्री वाइब्रेशन है, फ्री वाइब्रेशन की कंडीशंस क्या होती है कि किसी भी सिस्टम को आप एक बार एक्साइटेशन दे दो, इनपुट दे दो, उसके बाद छोड़ दो, वो अपना रिस्पॉन्स देता रहेगा। कैसा रिस्पॉन्स होगा भाई, वाइब्रेशन है, ऑसिलेशन होगा। तो हम इसको ना सिंपल हार्मोनिक मोशन से कंपेयर करते हैं। सिंपल हार्मोनिक मोशन के लिए आप सभी लोगों ने पढ़े होंगे, क्या पढ़े होंगे, y equal to x equal to whatever that, that is not a matter, मैं बस आपको समझाने के लिए बता रहा हूं। Y equal to a sine omega t, ये सभी लोगों ने इक्वेशन पढ़ा होगा। यहाँ पे इसको एक बार डिफ्रेंशिएट कर दोगे तो आपको वेलोसिटी मिल जाएगी। इसको आप d y by d t भी लिख सकते हो। आप कहोगे कहाँ फाइंड आउट करने भाई वेलोसिटी क्यों, क्योंकि हमको ये इससे कंपेयर करना है और ये एसेलरेशन है तो एसेलरेशन के टर्म में इसको भी लिख लेते हैं। तो ये क्या हो जाएगा, a omega cos omega t। अगर इसको एक बार और डिफ्रेंशिएट करें तो ये क्या हो जाएगा, आपका एसेलरेशन हो जाएगा। एसेलरेशन को यहाँ पे y डबल डैश लिख लो, चूंकि y मैंने लिया, x भी ले सकते हो आप, x डबल डैश लिख लो, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। और ये हो जाएगा d two y by d t square is equal to, यहाँ पे माइनस आ जाएगा और ये omega square sine omega t हो जाएगा, ठीक है, ये कॉस है तो साइन हो जाएगा। और a sine omega t equal to क्या है, यहाँ पे y है, देख रहे हो ना, a sine omega t equal to y। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं माइनस ए, ये पूरा हम पूरे को हम y लिख लेते हैं, सॉरी यहाँ पे ए को हटा देते हैं, ये पूरे को y लिख लेते हैं, तो ये क्या हो जाएगा ओमेगा स्क्वायर y। तो यहाँ पे हमारे पास जो y डबल डैश है ये वाला इक्वेशन आ गया, तो हम y double dash plus omega square y equal to zero लिख सकते हैं। देखो ये इक्वेशन और ये इक्वेशन में सिमिलरिटी आपको दिख रही है, हाँ बिल्कुल सिमिलरिटी दिख रही है। यहाँ पे आपको क्या मिल गया, अब फ्रीक्वेंसी मिल गई ना, बहुत सिंपली। तो यहाँ पे हम ये लिख सकते हैं कि omega square is equal to हमको क्या मिल गया, के बाई एम मिल गया। कौन से सिस्टम में, मास स्प्रिंग वाले सिस्टम में फ्री वाइब्रेशन की हम अगर बात करें तो, तो सिंपली अगर हम ओमेगा एन की बात कर लें, ओमेगा एन यहाँ पे क्या है भाई, फ्रीक्वेंसी है ना, वाइब्रेटिंग फ्रीक्वेंसी की आपका सिस्टम किस फ्रीक्वेंसी से वाइब्रेट कर रहा है, या तो इसे हम कहते हैं नेचुरल सर्कुलर वाइब्रेशन। क्या कहते हैं, natural circular frequency of vibration, मतलब फ्रीक्वेंसी है ये, natural circular frequency of the vibration. इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, अंडर रूट के बाई एम। इस पे बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आपको ध्यान रखना है। इसकी यूनिट क्या होगी, इसकी यूनिट हो जाएगी रेडियन पर सेकेंड, ये भी आपको ध्यान रखना है। अब यहाँ पे दो तीन चीजें और हम फाइंड आउट कर लेते हैं, इससे पहले भी हमने पढ़ा होगा। अब एक टाइम पीरियड भी फाइंड आउट करते हैं ना हम। टाइम पीरियड क्या हो जाएगा यहाँ पे, अगर हम टाइम पीरियड टी की बात करें तो टी क्या हो जाएगा, एक साइकिल कंप्लीट करने में इसको कितना चलना पड़ेगा, डिस्टेंस कितनी ट्रेवल करनी पड़ेगी, टू पाई डिवाइडेड बाई इनकी स्पीड क्या है, तो या स्पीड कह लो एंगुलर स्पीड या angular frequency, whatever that, that is not a matter. तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये ओमेगा एन हो जाएगा। तो वेरी सिंपल, ये आपको टाइम पीरियड मिल गया। टाइम पीरियड के बाद अगर आपको फाइंड आउट करना है कि लीनियर फ्रीक्वेंसी क्या होगी, इसको आप कुछ इस तरीके से वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर दोगे तो ये क्या हो जाएगा, टू पाई, बहुत बार ये क्वेश्चन भी आपसे पूछता है, तो ये एम बाई के हो जाएगा, ध्यान रखना यहाँ पे उल्टा हो जाता है। अगर हम लीनियर फ्रीक्वेंसी एफ एन की बात करें, लीनियर नेचुरल फ्रीक्वेंसी, ठीक है, तो लीनियर नेचुरल फ्रीक्वेंसी क्या हो जाएगी, वन बाई टी हो जाता है, टाइम पीरियड का अपोजिट होता है ना, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है टाइम पीरियड के, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा one by two pi, again यही वाला फॉर्मूला आ जाएगा के बाई एम। तो ये तीन फॉर्मूले हैं, इन तीनों को आपको ध्यान रखना है, तीनों के बेसिस पे आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है। Equation number one, equation number two, equation number three कहां से आया है ये भी मैंने आपको बता दिया।
एक चीज और ध्यान रखना है कि कई बार यहाँ पे जो के है ये स्प्रिंग एक से ज्यादा लगी रहती है, तो उस केस में आपको इक्विवेलेंट वहां पे जो वैल्यू है स्टिफनेस है, इक्विवेलेंट स्टिफनेस, वो फाइंड आउट करना होता है। That's it, इससे ज्यादा कुछ भी अलग आपको नहीं करना होता है। हम क्वेश्चन करेंगे तो आपको सारी चीजें समझ में आ जाएंगी। जो आपका फर्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is the correct expression for the natural frequency of free longitudinal vibration. यहां पे ये लॉन्गिट्यूडनल वाइब्रेशन की बात कर रहे हैं। इससे पहले हमने डिस्कस किया था तो आपको पता होगा लॉन्गिट्यूडनल वाइब्रेशन क्या होता है, जो एक्सिस के अलॉन्ग में वाइब्रेट करता है। ऑप्शन देख के आपको पता चल रहा होगा कि ये कुछ स्प्रिंग मास सिस्टम की बात कर रहे हैं। तो हमारे पास सपोज कर लीजिए ये एक स्प्रिंग है, अभी स्प्रिंग में मास नहीं लगा। एक और कंडीशन आपको बता देता हूं, कई सारे लोग कंफ्यूज होते हैं कि जो स्टैटिक डिफ्लेक्शन होता है क्या उसको डायनेमिक में हम कंसीडर करते हैं। अब मान लीजिए यहाँ पे मास नहीं लगा हुआ है, जैसे ही आप मास लगाओगे तो ये आपकी स्प्रिंग थोड़ा एक्सटेंड होके दिखेगी ना, ये थोड़ा सा एक्सटेंड हो गई तो एक्सटेंड होके दिखेगी मास। तो ये हमारा स्टैटिक डिफ्लेक्शन है, यहां से लेके यहां तक ये हमारे स्पीड इसका स्टैटिक डिफ्लेक्शन है। और इसको बैलेंस कौन कर देगा भाई, M G equal to K X, ये इसको बैलेंस कर देगा स्टैटिक डिफ्लेक्शन को। बट जो डायनेमिक डिफ्लेक्शन है जिसकी हम वाइब्रेशन में बात करते हैं, जब आप इस पे फोर्स लगा के एक बार छोड़ोगे नेचुरल के केस में और फोर्स के केस में कंटिन्यूअस लगाए रखोगे तो ये वाइब्रेशन और चेंज होगा, और उस केस में यहाँ पे जो मास आएगा नीचे एम वाला, ये आपकी जो डिफ्लेक्शन होगा इसे हम कहते हैं एक्स, और ये डायनेमिक डिफ्लेक्शन है। तो देखिए इसको ये बैलेंस कर दिया, हम इसके बारे में बात नहीं करते, ये मीन पोजीशन है इसका, यहां से ये ऊपर नीचे होता रहेगा। तो हम यहाँ पे केवल डायनेमिक डिफ्लेक्शन को कंसीडर करेंगे। और यहाँ पे आपसे ये पूछ रहे हैं स्प्रिंग मास सिस्टम है, ये लॉन्गिट्यूडनल वाइब्रेशन है, इस डायरेक्शन में वाइब्रेशन हो रहा है, तो आपसे पूछा गया है यहाँ पे कि लॉन्गिट्यूडनल वाइब्रेशन के लिए नेचुरल फ्रीक्वेंसी की वैल्यू बताओ। तो नेचुरल फ्रीक्वेंसी क्या हो जाएगी, अभी तो हमने फाइंड आउट किया है, क्या हो जाएगी वन बाई टू पाई और जो भी एस या के what ever that, तो एस बाई एम हो जाएगा। यहाँ पे जो एम है मास है, एस क्या है स्प्रिंग कांस्टेंट है। इक्वेशन कौन सा आएगा, इक्वेशन वही वाला आएगा, M X naught plus S X is equal to zero वाला, और यहीं से ये वाला सोल्यूशन आएगा। नेक्स्ट जो का क्वेश्चन है, the natural frequency of the spring mass system on the earth is omega, the natural frequency of the system on the moon, same को मून पे लेके चले गए और ग्रेविटी चेंज हो गई तो क्या होगा। GATE एग्जाम्स में आपको पूछा गया है, फिर सीजीपीएससी में आपको पूछा गया है। सिंपल क्वेश्चन है भैया, अभी हमने देखा कि जो नेचुरल फ्रीक्वेंसी होती है ओमेगा क्या होती है, ओमेगा के बाई एम होता है नेचुरल फ्रीक्वेंसी। तो ये आपके किसी भी तरीके से जी पे डिपेंड नहीं करती है, जी की वैल्यू चेंज हो जाए कोई फर्क नहीं पड़ता है, ये मास और के पे डिपेंड करती है। तो यहाँ पे आपका आंसर हो जाएगा ये। सिंपल क्वेश्चन पूछे गए हैं, आप देख रहे हो काफी सिंपल है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है ये भी काफी सिंपल क्वेश्चन है, यहाँ पे भी आपसे नेचुरल फ्रीक्वेंसी पूछा गया है। डब्ल्यू एन एक पैसेंजर कार है जिसका वेट आपको दिया गया है और जो सस्पेंशन है उसके स्प्रिंग की स्टिफनेस दिया गया है, तो पूछा गया है नेचुरल फ्रीक्वेंसी क्या होगी। नेचुरल फ्रीक्वेंसी सेम वही formula W N equal to K by एम होगा। हालांकि यहाँ पे आपको एम नहीं बताया गया है कि कार का मास एम है, वेट बताया गया है, बट स्टिल हमको मास लेना है, तो जो ऑप्शन है उसके हिसाब से बेस्ट अप्रोप्रिएट ऑप्शन आपका सी है। नेक्स्ट जो आपका क्वेश्चन है, a mass of one K G suspended, आपको यहाँ पे दिख रहा होगा वन के जी का मास है, थ्री स्प्रिंग से सस्पेंडेड है। यहाँ पे आपको ये जो दोनों स्प्रिंग दिख रही होंगी ये कॉम्बिनेशन है बेसिकली एक, और यहाँ पे इन दोनों का जो इक्विवेलेंट है वो इसके साथ कॉम्बिनेशन में है। कैसा कॉम्बिनेशन है, तो इन दोनों का सीरीज कॉम्बिनेशन है और इन दोनों का जो इक्विवेलेंट होगा इसके साथ पैरेलल कनेक्शन में है। हम कनेक्शन की बात इसलिए कर रहे हैं क्योंकि आप सभी को पता है सिंपल फॉर्मूला भी हमने डिराइव किया था, जो नेचुरल फ्रीक्वेंसी होगी दैट is के इक्विवेलेंट, क्योंकि एक से ज़्यादा स्प्रिंग है तो इक्विवेलेंट फाइंड आउट करना पड़ेगा, डिवाइडेड बाय मास। अगर हमको इक्विवेलेंट पता चल जाए तो इजीली हमको फ्रीक्वेंसी मिल जाएगी, मास तो आपको ऑलरेडी दिया गया है वन। तो अब यहाँ पे हम दो चीज़ समझेंगे कि इक्विवेलेंट कैसे फाइंड आउट करते हैं पैरेलल कनेक्शन में और कैसे फाइंड आउट करते हैं आपके सीरीज कनेक्शन में। अगर मैं पैरेलल कनेक्शन की बात करूं, क्योंकि पैरेलल कनेक्शन आसान है, पैरेलल कनेक्शन का मतलब क्या है कि एक स्प्रिंग कुछ इस तरीके से अटैच्ड है, नीचे एक दूसरी स्प्रिंग लगी हुई है और यहाँ पे दोनों के साथ एक फोर्स लग रहा होगा, मान लीजिए ये फोर्स एफ लग रहा होगा। अब इस फोर्स को बैलेंस कौन कर रहा होगा, यही दोनों मिलकर तो इस फोर्स को बैलेंस कर रहे होंगे ना। तो हम यहाँ पे F is equal to लिख सकते हैं के वन एक्स, और दोनों में पैरेलल में है तो आप ध्यान देना दोनों में जो स्ट्रेचिंग होगी वो सेम होगी। ऐसा नहीं कि ये ब्लॉक कम खींचा एक कम खींचा, इक्विलिब्रियम नहीं रहेगा भाई। हम बात कर रहे हैं यहाँ पे इक्विलिब्रियम की, तो दोनों में स्ट्रेचिंग क्या हो जाएगी, सेम हो जाएगी। तो ये के वन एक्स हो जाएगा प्लस ये क्या हो जाएगा, के टू एक्स हो जाएगा। This equation number one. अब दोनों को हम एक साथ जोड़ देते हैं, एक इक्विवेलेंट मास बना ले, सॉरी एक इक्विवेलेंट स्प्रिंग बना लेते हैं। यहाँ पे एक मास लगा हुआ है आपका एम जो भी है, और यहाँ पे एक फोर्स लग रहा होगा, इसका भी मास वही है। अब ये है क्यू इक्विवेलेंट और ये एक्सटेंशन इसमें कितना हो गया आपका एक्स हो गया, ठीक है। तो अब ये दोनों क्या होंगे, दोनों पे फोर्स कितना लग रहा होगा, एफ ही तो लग रहा होगा ना, दोनों इक्वल हो जाएंगे। तो हम इक्वेशन वन है, ये इक्वेशन टू है, इक्वेट कर देते हैं तो ये क्या हो जाएगा, के इक्विवेलेंट इज इक्वल टू ये क्या हो जाएगा, x is equal to K one X, sorry ये भी एक्स ही है, plus K two X, X S cancel out हो जाएगा, तो यहाँ पे के इक्विवेलेंट इज इक्वल टू हो जाएगा K one plus K two, very simple. तो ये आपको एक फॉर्मूला मिल गया जब पैरेलल में होगा। देखिए आप इस तरीके से भी इसको सॉल्व कर सकते हो। आप चाहो कि आपको बड़ा रास्ता अपनाना है तो इसका फ्री बॉडी डायग्राम बना के भी आप क्वेश्चन को कंपेयर करके फिर ये वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हो। दूसरा जो कनेक्शन है आपका वो सीरीज कनेक्शन है। ये थोड़ा सा लेंदी होगा, लेंदी क्या थोड़ा सा बड़ा होगा, आपको थोड़ा सा ध्यान देना है यहाँ पे, और ध्यान इधर ही रहना चाहिए। इधर एफ लगा हुआ है, हमने नीचे क्या किया, इन दोनों का इक्विवेलेंट बना लिया ना, इन दोनों का इक्विवेलेंट है, इस पर भी हमने लगा दिया फोर्स जो भी लग रहा होगा। This is K one, this is K two and this is K equivalent, ठीक है। अब दोनों ये सीरीज में है, ध्यान से देना, दोनों में अब जो एक्सटेंशन होगा वो डिफरेंट होगा, सेम नहीं होगा, बट जो फोर्स इन दोनों में लग रहा होगा वो सेम लग रहा होगा। एफ ही तो फोर्स लग रहा है, और कोई फोर्स लगाए हो क्या आप? नहीं। और कोई फोर्स यहाँ पे अवेलेबल है? नहीं, तो एफ ही लग रहा है दोनों में, तो यहाँ पे फोर्स जो होगा वो सेम लग रहा होगा। तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं कि एफ इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, बट हर स्प्रिंग के लिए लिख लेते हैं तो ये क्या हो जाएगा X one plus F equal to क्या हो जाएगा के एक्स टू। अगर हम टोटल एक्सटेंशन की बात करें तो क्या हो जाएगा X one plus X two. Value लिखना चाहें तो यहाँ से लिख सकते हैं क्या हो जाएगा F by K one plus F by K two. बहुत सिंपल इक्वेशन नंबर वन। अगर हम इक्विवेलेंट की बात करें कि इक्विवेलेंट पे फोर्स कितना लगेगा तो इक्विवेलेंट पे फोर्स हो जाएगा आपका K equivalent equal to X equivalent ले लो या फिर X one plus X two ले लो, टोटल इतना ही होगा। तो यहाँ पे एफ की वैल्यू है ये, और यहाँ पे हम एक्स की वैल्यू फाइंड आउट करें तो क्या हो जाएगा F divided by K equivalent. ठीक है, ये इक्वेशन नंबर हमारा टू है। इक्वेशन वन और टू को कंपेयर कर लीजिए तो F K equivalent equal to क्या हो जाएगा F divided by K one plus F divided by K two. Very simple, ये दोनों कैंसिल आउट हो जाएंगे तो one by K equivalent equal to क्या हो जाएगा K one plus K two. ये सब वन के डिवाइडेड है। तो ये आपका एक फॉर्मूला आ गया कि अगर इक्विवेलेंट फाइंड आउट करना है तो कैसे करोगे। अगर सिंपली के इक्विवेलेंट की हम वैल्यू लिखें तो ये क्या हो जाएगा K one sorry K one multiply K two divided by K one plus K two. ये किस केस में है, आपके सीरीज वाले केस में है। आपके पैरेलल वाले केस में के इक्विवेलेंट क्या आया था, के वन प्लस के टू आया था। तो सिंपल आपका जो क्वेश्चन है ये क्वेश्चन देख लीजिए, इन दोनों को ऐड कर देना है, सॉरी इन दोनों को मल्टीप्लाई करना है। तो वन है, ये वन था और ये कितना था that is three, तो ये थ्री हो जाएगा। डिवाइडेड बाई दोनों को ऐड करना है तो फोर हो जाएगा, तो this is nothing but a three by four. अब ये थ्री बाई फोर इसके साथ ऐड हो जाएगा तो हम लिख सकते हैं थ्री बाई फोर प्लस, क्योंकि दोनों पैरेलल में हैं, प्लस टू हो जाएगा इज इक्वल टू ये इलेवन बाई फोर हो जाएगा। तो इलेवन बाई फोर क्या आ गया आपका इक्विवेलेंट आ गया। टोटल स्प्रिंग इक्विवेलेंट कितना हो जाएगा eleven by four kilo newton per metre है, ये आप ध्यान रखना, यूनिट का किलो न्यूटन पर मीटर है। अब यहाँ पे फाइंड आउट करना है हमको omega N, omega N equal to divided by a eleven ten to the power three divided by four. M की वैल्यू आपको दिया गया है वन, वेरी सिंपल। अब यहाँ पे देखिए एक तो आप वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हो इजिली कि यहाँ पे जो नीचे आएगा वो टू आ जाएगा क्योंकि फोर है, ऊपर एक हंड्रेड के इधर मल्टीप्लाई कर देते हैं और हंड्रेड बचेगा उसका टेन आ जाएगा बाहर। वन टेन है ये, वन टेन हंड्रेड से कुछ, सॉरी टेन से कुछ ज़्यादा होगा अंडर रूट। वन टेन का अंडर रूट फाइंड आउट करना है, कैसे करोगे अगर आपके पास कैलसी नहीं तो टेन से कुछ ज़्यादा होगा, टेन पॉइंट फाइव के अराउंड होगा, आप कैलकुलेट कर लेना। तो यहाँ पे आपको कुछ वैल्यू आ जाएगी, देखिए ये दोनों कैंसिल आउट हो जाएंगे तो five fifty five point five around आसपास ये आ जाएगी। तो this is the answer fifty five point five, जो भी ऑप्शन होगा आप चूज कर लेना। अगेन जो क्वेश्चन नंबर फाइव है सिंपल क्वेश्चन है, आपसे वही नेचुरल फ्रीक्वेंसी पूछा गया है, बस सिस्टम को थोड़ा सा चेंज किया गया आपको कंफ्यूज करने के लिए। काफी सारे लोग कंफ्यूज जाते हैं कि अब कैसे फाइंड आउट करें, ये वाली जो स्प्रिंग है भैया ये पैरेलल में है कि सीरीज में है, क्या होगा। पहले मैंने बताया था पैरेलल में होगी तो एक्सटेंशन क्या होगा, सेम होगा। तो यहाँ पे देख लो ये पैरेलल में है कि नहीं, एक्सटेंशन सेम हो रहा है कि नहीं। देखो जितना ये खींचेगी उतना ही ये कंप्रेस होगी, जितना ही ये कंप्रेस होगी या ये पुश करे, जितना ये एक्सटेंड होगी उतना ही ये कंप्रेस होगी। तो दोनों में जो एक्स की वैल्यू होगी वो सेम होगी। Nature can be difference but value क्या होगी दोनों में सेम होगी। तो ये कनेक्शन कैसा है, पैरेलल है कि सीरीज है? कहोगे पैरेलल है बट समझ में नहीं आया। तो मैं कहूंगा इसको थोड़ा सा ऐसे 90 डिग्री रोटेट कर लो, 90 डिग्री रोटेट कर लिया, कुछ इस तरीके से ये दिखेगा। देखो ये आपका मास है 100, अ, केजी का, और यहाँ पे भैया कुछ इस तरीके से ही तो दिख रहा है, ये, ये स्प्रिंग लगा दिया, इधर भी हमने क्या किया, ये स्प्रिंग लगा दिया, ये, ये वाला सिस्टम हो गया आपका। ऐसा नहीं दिख रहा है क्या यार, इसको ऐसे घुमा के ऊपर कर दो ना थोड़ा सा, ये ऐसे ही नहीं दिखेगा। अब दिख रहा है, अब दिख रहा है ना, ये पैरेलल में लगा हुआ है, ठीक है, समझ में आ गया। पैरेलल पता चल गया। के इक्विवेलेंट क्या होगा, के इक्विवेलेंट सिंपली ऐड कर देंगे तो 20 प्लस 20 इक्वल टू क्या हो जाएगा, 40 किलो न्यूटन पर मीटर। ये हो गया के इक्विवेलेंट। आपसे पूछा क्या गया है, नेचुरल फ्रीक्वेंसी साइकिल पर सेकेंड, ठीक है, मतलब एफ की वैल्यू पूछी गई है। एफ एन इक्वल टू क्या होता है, one upon two pi under root K equivalent divided by M. चाहे आप ऐसे निकाल लो या फिर ओमेगा एन निकाल लो, अंडर रूट के बाई एम करके, के इक्विवेलेंट बाई एम करके वहां से टी निकाल लो, T equal to two pi by omega. जैसे आप घूमना चाहते हो घूमो, वन बाई टी कर लो, एफ एन आ जाएगा, अगेन द सेम वैल्यू। ये फॉर्मूला ऑलरेडी हमने डिराइव कर लिया है। तो यहाँ पे वन बाई टू पाई आ जाएगा। दिस इज के इक्विवेलेंट की वैल्यू कितना आ गया, फोर्टी मल्टीप्लाई, ये टेन टू द पावर थ्री है क्योंकि वो वैल्यू आपको दिया गया है, किलो न्यूटन है, चेंज कर लेंगे, यूनिट का भी आपको ध्यान रखना होता है। एंड दिस इज हंड्रेड, तो हंड्रेड का हम करें तो यहाँ पे हो जाएगा कैंसिल आउट, एक बचा तो ये फोर हंड्रेड हो जाएगा, तो फोर का मतलब टू हो जाएगा और ये ट्वेंटी बाहर आ जाएगा, ट्वेंटी डिवाइडेड बाई टू पाई, तो दिस इज टेन बाई पाई। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, दो नंबर में पूछा गया था, ten by pi, option is C. Again जो नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, सेम चीज आपसे पूछा गया है बट इसको थोड़ा सा घुमा दिया है इन्होंने। क्या किया, सिस्टम को हॉरिजॉन्टल कर दिया है, कभी वर्टिकल कर दे रहे हैं भैया, तो हॉरिजॉन्टल वर्टिकल करने से क्या ही फर्क पड़ जाएगा। आप अब कहोगे कि अगर वर्टिकल रहेगा तो ग्रेविटी का इफेक्ट आएगा, मैंने पहले ही बता दिया ग्रेविटी का जो इफेक्ट आएगा वो स्टैटिक डिफ्लेक्शन उसको खा जाएगा। स्टैटिक डिफ्लेक्शन के नीचे डायनेमिक डिफ्लेक्शन होगा फोर्स लगाने के बाद, उसकी हम यहाँ पे बात कर रहे हैं, तो घबराने वाली बात है नहीं। ये दोनों पैरेलल हैं, सिंपली ऐड हो जाएंगे, इनका इक्विवेलेंट क्या हो जाएगा, के। ये दोनों सीरीज में हैं, के इक्विवेलेंट, ये इसके साथ सीरीज में है, के इक्विवेलेंट क्या हो जाएगा, दोनों का मल्टीप्लाई मतलब के स्क्वायर, नीचे दोनों का ऐड टू के, के से के कैंसिल आउट हो जाएगा तो के बाई टू। बहुत ही सिंपल, के बाई टू आपको पता चल गया। आपसे पूछा है natural frequency, natural frequency omega N. अब आप कहोगे कभी नेचुरल फ्रीक्वेंसी में आप ओमेगा एन फाइंड आउट कर रहे हो, कभी F, F N find out कर लो, भाई लीनियर फ्रीक्वेंसी है, आपको ध्यान भी देना है कि आपसे कुछ रेडियस अगर सॉरी यूनिट कुछ अलग ही पूछा है साइकिल पर सेकेंड, तो आप लीनियर फाइंड आउट करोगे। तो हम यहाँ पे फाइंड आउट कर रहे हैं कौन सी फ्रीक्वेंसी, ये एंगुलर वाली, ठीक है। तो ओमेगा एन क्या हो जाएगा, omega n K by K equivalent by M होता है, अंडर रूट के इक्विवेलेंट की वैल्यू आपने फाइंड आउट कर लिया टू बाई एम, तो ये आपके वैल्यू हो गई K by two M, K by two M, option A is correct. जो नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, अगेन सेम क्वेश्चन जो इससे पहले हमने सॉल्व किया था, बस वो क्या था, वर्टिकल था, यहाँ पे हॉरिजॉन्टल कर दिया है, मास की वैल्यू चेंज कर दिया है, स्प्रिंग कांस्टेंट की वैल्यू चेंज कर दिया है, यहाँ पे भी स्प्रिंग कांस्टेंट, स्प्रिंग जो है आपके पैरेलल कनेक्शन में है, के इक्विवेलेंट दोनों ऐड हो जाएंगे, अगेन मास का आपको डिवाइड कर देना है सिंपली, तो एफ एन इक्वल टू क्या हो जाएगा, one by two pi divided by K equivalent whole K divided by M. बहुत ही simple, one by two pi K equivalent की वैल्यू क्या है भाई, फाइव सिक्स ऐड कर लो ना, ये क्या हो जाएगा फोर थाउजेंड वन सिक्स, तो फाइव सिक्स हो जाएगा, फाइव सिक्स डबल जीरो। मास की वैल्यू आपको दिया गया है, mass is given to you that is one point four. अब वैल्यू इसकी कैलकुलेट कर लेना, कितना आ जाएगा भाई, टेन हर्ट्ज के आसपास आ जाएगा, क्लोज टू पूछा है तो ऑप्शन हो जाएगा बी। किसी को कोई डाउट तो नहीं हो रहा होगा, इस वाले सिस्टम को भी उसी तरीके से ड्रॉ करना है जैसे मैंने इससे पहले आपको ड्रॉ करके दिखाया था कि ये पैरेलल आपको कैसे दिखेगा। तो इस तरीके से भी इसको कर सकते हो ना, ये स्प्रिंग ऊपर चली गई, ये स्प्रिंग ऊपर चली गई, ये बेचारा बीच में लटक रहा है, तो ये कैसा कनेक्शन है, पैरेलल कनेक्शन है। डिफ्लेक्शन से भी आप देख सकते हो दोनों में सेम है, कनेक्शन कैसा है, पैरेलल है, ऑप्शन क्या आएगा, टेन हर्ट्ज। तो this is the end of this video, thank you so much for watching this. मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए all the best, good luck.